नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इन खबर पर। बांग्लादेश में हिंसा और तख्तापलट के बीच प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देकर भारत आई Sheikh Hasina के बयानों को लेकर चल रही खबरों पर रविवार शाम उनके बेटी Sajib वाजेद ने एक बड़ा बयान दे दिया। बता दें कि हाल ही में Sheikh Hasina ने आरोप लगाया था कि उन्हें सत्ता से हटाने के लिए साजिश रची गई थी, जिसमें अमेरिका का अहम रोल था, लेकिन अब इन सारे बयानों का उनके बेटे ने ही खंडन किया है। दरअसल बांग्लादेश के पूर्व पीएम Sheikh Hasina के बेटे Sajib वाजेद ने चौंकाने वाला दावा करते हुए अपने सोशल मीडिया हैंडल एक्स पर लिखा कि हाल ही में एक अखबार में मेरी मां के नाम से प्रकाशित इस्तीफे का बयान पूरी तरह से गलत और मनगढ़ंत है। मैंने उनसे अभी पुष्टि की है और उन्होंने ढाका छोड़ने से पहले या बाद में कोई बयान नहीं दिया है। मीडिया में चल रही खबरों में दावा किया गया कि Sheikh Hasina ने कहा है कि अमेरिका ने उन्हें सत्ता से बेदखल करने की साजिश इसलिए रची थी क्योंकि Sheikh Hasina ने सेंट मार्टिन द्वीप अमेरिका को देने से इनकार कर दिया था। Sheikh Hasina के हवाले से कहा गया कि इस द्वीप के मिलने से अमेरिका बंगाल की खाड़ी पर अपना प्रभुत्व जमाने में सफल हो सकता था, जो कि दक्षिण एशिया के लिहाज से खतरनाक हो सकता था। बता दें कि यह सारी खबरें प्रकाशित अखबार की रिपोर्ट के हवाले से चलाई गई थी, जिसमें कथित तौर पर इकोनॉमिक टाइम से बात करते हुए Sheikh Hasina ने बांग्लादेश के लोगों से आग्रह किया था कि वह कट्टरपंथियों के बहकावे में ना आए। अखबार की रिपोर्ट में बताया गया कि Sheikh Hasina ने अपने करीबी सहयोगियों के जरिए भेजे गए संदेश में ये सारी बातें कही थीं। वहीं इन खबरों में यह भी दावा किया गया था कि Sheikh Hasina ने खुद को मित्र देश भारत में पूरी तरह से सुरक्षित बताया था। वहीं इन सारी खबरों को अब उनके बेटे Sajib वाजिद ने सिरे से खारिज करते हुए मनगढ़ंत घोषित करार बताया है। खैर, इस पूरी खबर पर आपकी क्या राय है? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा।